Welcome to my channel. आज मैंने बनाया है Rajasthani rabdi Malpua. कुछ लोग इसे बंगाली रसगुल्ले भी कहते हैं और इसकी रेसिपी बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है मैंने। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए half litre full cream milk, जिसे मैंने उबालने के लिए रख दिया है। एक छोटा गिलास मैंने चीनी लिया है और एक ही गिलास मैंने पानी लिया है। इसकी हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए आप जितना चीनी लें उतना ही पानी लें। हम मिल्क को मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे और बीच बीच में हम इस तरीके से इसको चलाते रहेंगे। अब इसके अंदर आप थोड़ी सी केसर की पत्तियाँ डाल दी हैं मैंने, ताकि इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए। आप चाहे तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। तो हमें सिर्फ इसको थोड़ा सा चिपचिपा होने तक कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करना है। तो ये रेडी हो गया है। मिल्क को हम इतना कुक करेंगे कि जितना भी है वो हाफ क्वांटिटी में रह जाए। जैसे आपने एक गिलास मिल्क लिया है तो उसको कुक करके वो हाफ गिलास रह जाए, आपको इतना ही कुक करना है। मैं इसके अंदर 100 ग्राम खोया ऐड कर रही हूँ। इसे डालने से हमारा मालपुए का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। अब इसको हम सिर्फ 1 से 2 मिनट कुक करेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब रेडी हो गया है। अब मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इसको सारा मैं एक बाउल में निकाल लूँगी और सिर्फ 2 कलछुल में छोड़ दूँगी ताकि इसका मैं रबड़ी बना सकूँ, ताकि हम सर्व करते समय इसको ऊपर से डाल सकें। तो रबड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक खोए की मिठाई ली है जिसे कलाकंद बोलते हैं। इसको डाल के मैं सिर्फ लो फ्लेम पे 1 से 2 मिनट तक कुक करूँगी। इसमें आपको शुगर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये मीठी होती है और रेडी हो गई हमारी रबड़ी। अब हमारा मिल्क अच्छे से ठंडा हो गया है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर दीजिए। आप चाहे तो मिल्क को जब बॉयल होता है तो तब भी डाल सकते हैं। अब हमने 100 ग्राम मैदा लिया है। अब मैदा को आप थोड़ा-थोड़ा करके मिल्क में ऐड करते जाएं और अच्छे से मिक्स करते जाएं। लेकिन मिल्क जब ठंडा हो जाए तभी ये काम करना है आपको। गर्म मिल्क में आपको बिल्कुल नहीं करना, इसे आप अच्छे से ठंडा होने दीजिए। अब थोड़ा-थोड़ा मैदा ऐड करके मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो आप 2 स्पून इसमें मिल्क ऐड कर सकते हैं, पर ये परफेक्ट है। यहाँ पे मैंने देसी घी का यूज़ किया है। फ्राई करने के लिए आप फ्राई पैन का यूज़ कीजिए ताकि ये फैला हुआ होता है और इसमें हमें फ्राई करने के लिए ज़्यादा इसमें घी की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से कलछुल से डाल कर आप इसको अलट पलट करके गोल्डन होने तक इसे फ्राई कीजिए। आप इसका सारा घी निकाल लीजिए और उसके बाद तुरंत ही आप इसको चाशनी के अंदर डाल दीजिए। 1-2 सेकंड हम चाशनी के अंदर डालने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। ऊपर रबड़ी से हम इसको गार्निश करेंगे और पिस्ता से गार्निश करेंगे तो हमारा Rajasthani Malpua रबड़ी रेडी हो गया है। इसका टेस्ट बहुत ही गज़ब का है। तो आपने देखा इसकी इतनी इजी और सिंपल रेसिपी है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.